Hello dear students, very welcome back in Desi Kaksha। और आप लोग कैसे हैं? I hope आप लोग स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे, है ना डियर स्टूडेंट्स। यार Work_Energy_Theorem एक ऐसी थ्योरम होती है जो आपको बहुत ही मदद करती है जब आप Work, Power और एनर्जी का चैप्टर पढ़ रहे होते हैं। ओके डियर, तो आपके सामने एक छोटा सा क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन को पहले आप केयरफुली रीड आउट करिएगा, उसके बाद आप इसको हिट करने का प्रयास करिएगा। ओके, चलिए क्वेश्चन है कि an object of mass m is tied to a string of length L and a variable force F is applied on it which brings the string gradually at the angle theta with vertical. ठीक है, तो find the work done by the force. तो इस ये जो फोर्स इस पे लगाया जा रहा है, इस फोर्स के द्वारा आपको Work डन फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले हम आपको थोड़ा सा बेसिक बता दें डियर कि Work Energy जो, Work Energy जो थ्योरम है, बेसिकली ये जो आप Work_Energy_Theorem पढ़ने जा रहे हो, तो Work_Energy_Theorem का एक बेसिक्स है। वो बेसिक ये कहता है कि अगर कोई भी, कोई भी ऑब्जेक्ट हो, इस ऑब्जेक्ट पे जो एफ नेट लगाया जाता है, क्या लगाया जाता है? एफ नेट कह लो, है ना, या एफ नेट, या आप ये कहिए कि इस पे जो नेट Work डन होगा, इस पे जो नेट Work डन होगा, नेट Work डन जो होगा, इस पे Work डन जो होगा वो क्या होगा? वो होगा the change in kinetic energy के बराबर। ओके, तो चेंज इन काइनेटिक एनर्जी जो होगी डियर, वो किसी भी ऑब्जेक्ट पर, वो किसी भी ऑब्जेक्ट पर जो नेट Work डन होगा उसके बराबर होगी। अब आइए हम लोग ये देखते हैं कि ये जो पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट है, इस ऑब्जेक्ट पे कितने तरीकों से फोर्स काम कर रहा है। तो आप देख पा रहे होंगे कि भाई अगर ये रस्सी है तो ऊपर को टेंशन लगेगा, ठीक है, यहाँ पे एक टेंशन लगेगा, इस पे नीचे एम जी काम करेगा, ठीक है, और इस पर एफ एक्सटर्नल इस तरीके से लगाया जा रहा है। ओके, तो अब देखो ये जो होती है ये इसकी मीन पोजीशन होती है। मीन पोजीशन से ये ऑब्जेक्ट कहाँ तक आया है? ये ऑब्जेक्ट पोजीशन यहाँ तक आया है, ठीक है। अब यहाँ तक आने में ये कितना हाइट कवर करेगा? सपोज करो कि ये एच हाइट कवर किया होगा। ओके, और एक बात ये समझिए कि नीचे क्या काम कर रहा है आपका एम जी। ओके, तो सबसे पहले हम लोग ये देखते हैं कि इस पर जो एफ नेट Work कर रहा है उसमें कौन-कौन सा Work है। तो नेटवर्क की अगर हम लोग बात करें डियर, तो नेटवर्क में आपका कौन-कौन सा आ रहा है? नेटवर्क में आपका पहला तो आ रहा है Work by tension, okay, plus Work by M G और Work by external force. अब ये सारे के सारे जो Work done इस पे हो रहे हैं, ये सारी की सारी जो एनर्जी होगी वो किसके बराबर होगी, चेंज इन काइनेटिक एनर्जी की। चेंज इन काइनेटिक एनर्जी की अगर बात करें डियर, तो ये सबसे पहले यहाँ से रिलीज किया गया होगा और जब ये रिलीज किया जा रहा था उस समय इसकी जो इनिशियल वेलोसिटी थी वो जीरो थी, और जब ये लास्ट में इस पोजीशन पे आ गया है तो यहाँ पे इसकी फाइनल वेलोसिटी फिर से जीरो हो जाती है। इसका मतलब अगर हम लोग चेंज इन काइनेटिक एनर्जी की बात करें डियर, तो वो क्या हो जाएगा, वो आपका जीरो हो जाएगा। ओके, और बात ये करें कि Work by tension, तो टेंशन आप सारे लोग जानते हो कि टेंशन जो होता है और इसमें जो मोशन हो रही है, मोशन इसकी क्या होगी, इसकी मोशन ऑलवेज टेंजेंशियल होगी और Work done जो होगा वो परपेंड, और ये जो टेंशन होता है ये टेंशन परपेंडिकुलरली काम करता है। तो इसका मतलब ये जो Work done by tension होगा ये भी जीरो होगा। इसका मतलब फाइनली आपका जो Work done या Work नेट Work जो आएगा आपका वो आएगा डब्ल्यू एम जी और प्लस डब्ल्यू एफ, यानी कि F external is equal to कितना, जीरो। अब हम लोग ये देखते हैं कि एम जी के द्वारा कितना Work done किया जाएगा। तो भाई एम जी के द्वारा जो Work done किया जाएगा वो क्या होगा, वो यही होगा कि ये ऑब्जेक्ट यहाँ पे था और इतनी ऊंचाई पे आ गया है और एम जी हमेशा नीचे की तरफ लगता है। तो इसका मतलब ये कह सकते हैं कि इसका जो Work done होगा वो कितना होगा, minus M G H, minus M G H. लेकिन दिक्कत यह है डियर कि यहाँ पे हमें एच की वैल्यू नहीं पता है। तो एच की वैल्यू जब हमें फाइंड आउट करना होगा तो हम कैसे फाइंड आउट करेंगे, भाई यही तो डिस्टेंस एच है, यही डिस्टेंस तो एच है। अच्छा ठीक है, अगर यही डिस्टेंस एच है तो ये बताओ यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस कितनी होगी, ये क्या इस डिस्टेंस को आप, क्या इस डिस्टेंस को आप कॉस थीटा से रिलेट कर सकते हैं? भाई cos theta is equal to, यहाँ पे ध्यान से देखिए अगर, तो cos theta is equal to क्या होगा, बेस, बेस बोले तो, बेस बोले तो इतनी लेंथ, ओके। तो आ, आप सीधे लिखिए बेस अपान हाइपोटेनस, और हाइपोटेनस कितना है, एल है। तो यहाँ से अगर हम लोग, यहाँ से अगर हम लोग किसकी बात करें, अगर हम लोग केवल बेस की बात करें, बेस इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, एल कॉस थीटा हो जाएगा, एल कॉस थीटा। अगर हम एच की बात करें यहीं पे तो ये क्या हो जाएगा, L minus L cos theta हो जाएगा। क्या ये बात आपको समझ में आती है, एल माइनस एल, यानी कि अगर एच की बात करें, अगर एल हम यहाँ से कॉमन ले लें तो one minus cos theta, यानी कि एच की वैल्यू डियर क्या आ गई, L one minus cos theta. अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे एच की वैल्यू रख देंगे और जैसे ही हम लोग इस इक्वेशन में एच की वैल्यू रखेंगे ये हो जाएगा minus M G L one minus cos theta, one minus cos theta. अब इसको हम लोग इस वाले इक्वेशन में रख देते हैं, इस वाली वैल्यू को, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, डब्ल्यू एम जी की जगह हो जाएगा minus M G L one minus cos theta, one minus cos theta plus W F is equal to zero. तो यहाँ पे W F is equal to क्या आ जाएगा, force external is equal to क्या हो जाएगा बताइए, ये हो जाएगा आपका एम जी और एच की जगह L one minus cos theta. तो ये एक बहुत ही प्यारा, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन था डियर, और मेरे ख्याल से ये क्वेश्चन आपको बिल्कुल समझ में आया होगा। कुछ भी नहीं करना होता है ऐसे क्वेश्चन में, केवल अगर आपको थोड़ा सा आइडिया हो जाए कि कैसे कंपोनेंट्स को तोड़ते हैं और किस तरीके से सारे के सारे हम फोर्स को, सारे के सारे वर्क जो इस पे हो रहे होते हैं उसको कैसे रिकॉग्नाइज करते हैं, बस अपना काम हो जाता। ओके डियर, तो मेरे ख्याल से ये क्वेश्चन आपको ज़बरदस्त लगा होगा। ये क्वेश्चन आपको कैसा लगा आप इसको कमेंट में ज़रूर करके बताइए। और Work, Power और Energy की पूरी वीडियो एक्सेस करने के लिए आप इसके Desi Kaksha के इस वाले प्लेलिस्ट में जाइए, Work, Power और Energy वाले प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ से आपको सारी की सारी वीडियोज़ एक्सेस करने का मौका मिल जाएगा dear. That is quite free of cost, आप आराम से उसको देखिए, कोई दिक्कत नहीं है। वीडियो कैसे लगी आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। ओके डियर, तो जहाँ कहीं भी आप बिल्कुल स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, व्यस्त रहिए और ऐसे ही लगे रहिए। मिलते हैं नए लेक्चर में कुछ नए कॉन्सेप्ट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।